Extrude tool को हम यूज करते हैं सेलेक्टेड पॉइंट्स, एजेस या पॉलीगॉन्स को Extrude करने के लिए। अगर हमने कोई भी एलिमेंट सेलेक्ट नहीं किया है तो सारे के सारे एलिमेंट Extrude हो जाएंगे। ठीक है, तो इसको डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए यहाँ पे मेरे पास एक स्फीयर है और इसको मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ एडिटेबल पॉली में, और तब मैं आता हूँ पॉलीगॉन्स मोड में और देखिए ये सेलेक्ट किया मैंने एक पॉलीगॉन और यहाँ पे है मेरे पास Extrude. मैश में जाके आपको मिलेगा Extrude, एम टी इसका शॉर्टकट है और स्टिकी की इसके लिए डी है। स्टिकी की का मतलब आप डी प्रेस करिए, प्रेस करके रखिए, Extrude करिए, जैसे आप डी को रिलीज करेंगे तो जो पहले वाला टूल था वो सेलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो हम Extrude लेते हैं और यहाँ पे इसे क्लिक एंड ड्रैग करते हैं तो ये जो नॉर्मल है इसका, ठीक है, उसके अलोंग ये एक्सट्रूजन होता है। नॉर्मल आपको कहाँ से दिखेगा? ऑप्शंस में जाके पॉलीगॉन नॉर्मल्स दिखेगा। ये ब्लैक चीज दिख रही है आपको, ठीक है, ये इसका नॉर्मल है, इसीलिए जो एक्सट्रूजन है अलोंग इसके नॉर्मल हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑफसेट को हम कंट्रोल कर सकते हैं, जो नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है। ठीक है, दूसरा है ऑफसेट वेरिएशन। अगर आपने बहुत सारे पॉलीगॉन सेलेक्ट किए हुए हैं, ये देख रहे हैं अब आप इसके जो नॉर्मल्स है वो कैसे पॉइंट्स किस तरफ पॉइंट कर रहे हैं। अगर ये वाली सरफेस लेंगे तो इसका ऊपर की ओर Extrude होगा, लेकिन इसका इस, इस डायरेक्शन में Extrude होगा। तो इसको बंद कर जाते हैं, वापस ऑप्शन में जाके पॉलीगॉन नॉर्मल्स को हम बंद कर देते हैं। और अब हमने सारे पॉलीगॉन्स को सेलेक्ट किया है। Now we can extrude, but कुछ भी नहीं हुआ क्योंकि प्रिजर्व ग्रुप ऑन है, सब एक साथ ही हो रहे हैं। तो प्रिजर्व ग्रुप्स को हमें बंद करना है। अभी अलग-अलग हुए, लेकिन जो ऑफसेट है सब पॉलीगन्स का एक ही है, एक ही डिस्टेंस तक वो Extrude हुए हैं। अगर आप इस बिहेवियर को चेंज करना चाहते हैं तब आपके पास ऑप्शन है ऑफसेट वेरिएशन। तो कुछ कोई कम होगा, कोई ज़्यादा होगा, तो इस तरह की शेप आप बना सकते हो। ठीक है, ऑफसेट वेरिएशन से। और ये जो लेंथ ऑफ एक्सट्रूजन है इसके along if you need sub divisions you can go ahead and increase this, increase this value, crank up this value sub division, और आपके पास यहाँ पे सब डिविजन्स आ जाएंगे। ओके, अगर आपने क्रिएट एनगॉन कर दिया तो क्या होगा, एक सिंगल पॉलीगॉन मिलेगा आपको, लेकिन ध्यान रखना कि पॉइंट्स रहेंगे।
ठीक है, अगर मैं पॉइंट्स मोड में जाऊंगा, पॉइंट्स आपके पास रहेंगे लेकिन वो कनेक्टेड नहीं होंगे, तो क्या बनेगा आपका, एक बड़ा सा एनगॉन बन जाएगा। अगर आपको ऐसी ज़रूरत है तो आप एनगॉन बना लीजिए, वरना आप इसको बंद कर देंगे। तो अब क्योंकि डीसेलेक्टेड था तो ये सब कहानी हो गई यहाँ पे। इसे हम अंडू करते हैं, कंट्रोल ए, और फिर हम इसको दोबारा से Extrude कर लेते हैं। ठीक है, तो ये था offset, offset variation, sub division. Create n-gon भी हो गया। प्रिजर्व ग्रुप आपने देख ही लिया। अगर आप प्रिजर्व नहीं करोगे, अगर प्रिजर्व करोगे तो सब एक साथ Extrude होंगे, एक ही डायरेक्शन में Extrude होंगे, मतलब एक साथ ही Extrude होंगे। जैसे इन चार को ले लेते हैं और फिर हम Extrude करते हैं प्रिजर्व ग्रुप के साथ, तो ये देखिए सब के सब एक साथ ही Extrude हो रहे हैं। ओके, नेक्स्ट है क्रिएट कैप्स। क्रिएट कैप्स के लिए मैं दिखाता हूँ आपको एक प्लेन ऑब्जेक्ट पर, और इसमें अगर हम सेगमेंट्स कर दें फोर बाई फोर, इसको कन्वर्ट करें और कोई से कोई से पॉलीगन्स आप सेलेक्ट कर लीजिए और फिर हम इन्हें Extrude करते हैं इस तरीके से। अगर आप नीचे आएंगे देखेंगे आपकी नीचे से ये खाली है, हॉलो है जो एक्सट्रूजन है। अगर आपको ये बंद चाहिए तो उस केस में आप क्या करेंगे, क्रिएट कैप्स को ऑन कर देंगे तो ये बंद हो जाएगा। देखिए क्या, सो ये था क्रिएट कैप्स चेक। नेक्स्ट है यहाँ पे हमारे पास मैक्सिमम एंगल, और ये मैक्सिमम एंगल का रिलेशन है प्रिजर्व ग्रुप्स चेक बॉक्स से। ठीक है, तो जो पॉलीगन्स एक्सीड नहीं करते हैं इस एंगल से, किस एंगल से, मैक्सिमम एंगल से, जि, जिनके बीच का एंगल इस मैक्सिमम एंगल से एक्सीड नहीं करता है, वो सारे पॉलीगन्स साथ रखे जाते हैं जब हम Extrude करते हैं। और अगर नहीं हुआ, ये कंडीशन मैट नहीं हुई, तो वो पॉलीगन अलग अलग Extrude होते हैं, जैसे पीछे हमने बेवल टूल में भी देखा था। ओके, जैसे हमारे पास Extrude होता है उसी तरीके से एक Extrude Inner Tool भी होता है, जिसको कि आप अंदर की तरफ Extrude करते, कर सकते हो, ठीक है, किसी भी एलिमेंट को। तो ये हमने सेलेक्ट किया और इसको हमने किया Extrude Inner, मैश में Extrude Inner, एम डब्ल्यू और आई इसका शॉर्टकट है। क्लिक एंड ड्रैग करेंगे तो ये Extrude होगा अंदर की तरफ। इसके पैरामीटर्स हैं यहाँ पर ऑफसेट, नेक्स्ट है ऑफसेट वेरिएशन, अगर आप वेरिएशन देना चाहते हैं ऑफसेट में, और उसके बाद है सब डिविजन्स, मैं रीसेट कर लेते हैं। और सब डिवीजन है नंबर ऑफ सब डिविजन्स इस एरिया में जो ऑफसेट वाला पार्ट है उसमें कितने आपको सब डिविजन्स चाहिए। अगर आपको ये सिंगल पॉलीगॉन चाहिए, जैसे सब डिवीजन टू दिए हमने, तो यहाँ पे हमारे पास तीन स्ट्रिप्स आ गई पॉलीगॉन्स की। लेकिन अगर आपको ये सिंगल पॉलीगॉन चाहिए तो आप क्रिएट एनगॉन कर सकते हो, तो आपको एक सिंगल पॉलीगॉन मिलेगा। ठीक है, प्रिजर्व ग्रुप जैसे कि आ, हमने Extrude tool में देखा था, अगर आपको साथ साथ रखने हैं आ, आ, जो पॉलीगॉन्स है, इन जब हमने जब उन्हें जब हम उनको Extrude करेंगे, अगर आपको वो साथ साथ रखने हैं तो आप प्रिजर्व ग्रुप्स को ऑन कर सकते हैं। लेकिन प्रिजर्व ग्रुप्स अगर ऑन है और आप एंगल के बेस पे करना चाहते हैं कि कुछ सर्टेन एंगल्स पे तो इंसेट हो जाए लेकिन सर्टेन एंगल्स पे नहीं हो, तो उसके लिए आप इसको मैक्सिमम एंगल का यूज़ कर सकते हो। तो जैसे हमने Extrude tool में एक स्फीयर पे देखा था, वैसे ही आप एक स्फीयर बनाइए और इन दोनों पे एक्सपेरिमेंट करिए कैसे काम करते हैं, मैक्सिमम एंगल और प्रिजर्व ग्रुप्स। ओके, एक और Extrude tool है, इसको मैं कंटिन्यू कर लेता हूँ, उसका नाम है Matrix Extrude. तो ये क्या करता है, Extrude ही करता है बट स्टेप्स में Extrude करता है। ठीक है, रोटेट, स्केल और पोजीशन जो वैल्यूज होती हैं उनको कंसीडर करते हुए ये Extrude करता है। तो इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं इसके लिए। फॉर एग्जांपल ये मैं तीन पॉलीगॉन सेलेक्ट कर रहा हूँ और फिर हम सेलेक्ट करते हैं Matrix Extrude, एम एक्स इसका शॉर्टकट है। मैश में जाके भी आप Extrude in I am sorry add में जाके मैश ऐड Matrix Extrude है एम एक्स। तो इसको लीजिए, एक्टिवेट करिए और क्लिक एंड ड्रैग करिए, तो ये इस तरह से Extrude करेगा। वर्क प्लेन को मैं बंद कर रहा हूं। ओके, तो यहां पे देखिए ये स्टेप्स हैं, one two three four five six seven eight, eight steps दिए हमने, तो ये आठ बार Extrude हुआ है। लेकिन Extrude होने के साथ साथ ये देख रहे हैं आप, इसका स्केल कम होता जा रहा है। ठीक है, तो वो इन वैल्यूज की वजह से हो रहा है। फिर आपने नोटिस किया होगा कि ये रोटेट भी हो रहा है और स्केल भी हो रहा है और मूव भी हो रहा है। तो ये तीन वैल्यूज हैं, यहाँ पे तीन पैरामीटर्स हैं, मूव, स्केल एंड रोटेट। तो अगर आप इसे हंड्रेड परसेंट कर दें, देखिए क्या होता है।
ठीक है, अनडू करते हैं, एक बार फिर से Extrude करते हैं रीसेट वैल्यू के साथ। ये देखिए, तो मूव एक्स एक्सिस में move along y axis and along z axis। इसी तरीके से स्केल, ठीक है, देखिए, और रोटेट। बहुत ही इंटरेस्टिंग सी शेप्स आप इस टूल के थ्रू बना सकते हो। ओके, ये पैरामीटर्स अनफॉर्चुनेटली एनिमेट नहीं होते, नहीं तो आप इनसे इससे इंटरेस्टिंग एनिमेशंस भी बना सकते थे। ओके, उसके बाद यहाँ पर है हमारे पास वेरिएशन। अगर आप इन वैल्यूज़ में कोई वेरिएशन भी देना चाहते हैं, जो मूव और ये स्केल और रोटेट वैल्यूज़ हैं, अगर इसमें कोई मिनिमम मैक्सिमम आप वेरिएशन देना चाहते हैं तो वो भी आप दे सकते हैं, और उसके लिए आपको यहाँ पे इनिशियल करना पड़ेगा। तो इनिशियल वेरिएशन ही आप देना चाहते हैं, शुरू में इतना वेरिएशन देना चाहते हैं या पर स्टेप देना चाहते हैं, तो ये देखिए इसको रिसेट करिए, फिर यहाँ पे पर स्टेप करिए, तो ये पर स्टेप वेरिएशन है। 50% से लेके 100% तक, मिनिमम 50% मूवमेंट होगी, मैक्सिमम 100% मूवमेंट होगी। ठीक है, तो इसको एक्सप्लोर करिएगा आप इस टूल को, और आप कुछ अलग से बनाने की कोशिश करिए, इससे कुछ इंटरेस्टिंग सी चीज़ बनाने की कोशिश करिए। तो ये थे Extrude tools हमारे पास, Extrude, Inner Extrude और I mean extrude tool, extrude inner and matrix extrude. Okay, और ये जो Extrude tool होते हैं, आपको जनरली Extrude करने के लिए Extrude tool को इन्वोक करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, जो ट्रांसफॉर्मेशन टूल्स होते हैं हमारे मूव, स्केल एंड रोटेट, उससे ही आप इनको, जैसे कि आप इसको एक, एक आ, मैंने क्यूब लिया है और इसका मैं टॉप पॉलीगन डिलीट कर रहा हूँ। अब हम एज मोड में गए और ये एजेस ली हमने। अब अगर हमें इनको Extrude करना है अंदर की ओर, इन चार एजेस को, तो हमें Extrude tool में जाने की ज़रूरत नहीं है, हम सिंपली स्केल टूल में जाएंगे, कंट्रोल प्रेस करेंगे और स्केल कर देंगे। अब मुझे ये ऊपर की ओर Extrude करनी है, फिर से मुझे Extrude tool में नहीं जाना है, मुझे किसी भी selection tool या मूव टूल को एक्टिवेट करना है और कंट्रोल के साथ इसे ऊपर ड्रैग कर देना है। फिर से अगर मुझे और इसके शेप को थोड़ा क्लोज करना है तो मूव टूल लूँगा और इसको कर लूँगा। फिर से अगर मुझे ऊपर की ओर चाहिए तो कंट्रोल टूल। तो जैसे हम एज को करते हैं ऐसे हम पॉलीगॉन्स को भी कर सकते हैं, ठीक है। कंट्रोल स्केल, तो देखिए Extrude Inner की तरह काम कर रहा है। कंट्रोल के साथ मैं अगर ड्रैग कर रहा हूं तो देखिए Extrude tool की तरह काम कर रहा है। नेगेटिव या पॉजिटिव वैल्यू जो भी आप देना चाहें दे सकते हैं, ठीक है। तो इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा आप तीनों टूल्स की, extrude, extrude inner and extrude mat और matrix extrude. ओके, पीछे जब पीछे जब हमने बेवल टूल किया था उसमें हम एक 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 पॉइंट छूट गया था हमसे, वो था कि पॉइंट को भी हम बेवल कर सकते हैं, किसी भी पॉइंट को। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये एक्चुअली बेवल टूल का पार्ट है। आ, मैंने दो सेगमेंट्स लिए हैं, इसे मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ और मैं ये चार कॉर्नर पॉइंट्स को सेलेक्ट कर रहा हूँ, सेंटर पॉइंट को सेलेक्ट कर रहा हूँ और एम एम प्रेस कर रहा हूँ। एक्चुअली एक पॉइंट सेलेक्ट होना रह गया, एम एम, तो एक ये मेरे पास बन गया। एक और मैं ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, पॉलीगॉन ऑब्जेक्ट ही, और इसको भी हम कन्वर्ट कर लेते हैं। देखिए इस सेंटर पॉइंट लिया मैंने और अब मैं टूल लेता हूँ बेवल। हम Extrude tool के वीडियो में हैं बट बेवल में छूट गया था इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसको हम जैसे हम एज को बेवल करते हैं वैसे हम पॉइंट को भी बेवल कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ से देंगे हम सब डिविजन्स, देखिए तो इस तरह की शेप बन जाएगी। अब ये जो आप कर्वी शेप देख रहे हो ये कंट्रोल होती है टेंशन से या डेप्थ से, ठीक है। तो ये जो डेप्थ पैरामीटर है, जब आप इसको माइनस पे ले आओगे तो एक आपको सर्कुलर शेप मिलेगी। तो एक पॉइंट से सर्कुलर शेप बनाने के लिए हम बेवल का यूज कर सकते हैं। अब अगर हम इसके सारे पॉइंट्स को लें, आ, सारे पॉलीगॉन्स को लें, तो इनको हम सेलेक्ट कर लेते हैं ऐसे। बट स्मार्ट तरीका ऐसे सेलेक्ट करने का, इसलिए मैंने बोला था पीछे भी कि आप सिलेक्शन वाला वीडियो ज़रूर देखें जिसमें हमने selection tools को कवर किया है। कंट्रोल ए करिए, सब कुछ सेलेक्ट हो गया। और फिर जो बाहर के बड़े वाले पॉलीगॉन्स है ना, इनको कंट्रोल से डी सेलेक्ट कर दीजिए, तो बहुत जल्दी ये बीच वाला पार्ट सेलेक्ट हो जाएगा। और फिर हम इसको Extrude कर सकते हैं कंट्रोल से, और ये हमारा एक सिलेंड्रिकल शेप इससे बाहर आ गई। ओके, या इसको हम डाउनवर्ड्स करते तो हमारा एक होल बन जाता। ओके, तो ये ऐसे हम पॉइंट को बेवल करके ऐसी शेप बना सकते हैं। पर जो प्रॉपर तरीका है होल बनाने का वो ये है कि आप पहले इनफ आपके पास सब डिविजन्स होने चाहिए ऑब्जेक्ट में जहाँ पे आप बना रहे हैं। आ, कम से कम छः एजेस तो होनी चाहिए अगर आपको एक राउंड होल चाहिए। और वो जो तरीका है कि आप इसको सेलेक्ट करो, पॉइंट को बेवल करो, ठीक है, रीसेट करना पड़ेगा क्योंकि हमारी सारी वैल्यूज इधर उधर हो गई हैं। और जैसे आपने ऑफसेट दिया, इसके बाद इस पॉलीगन को सेलेक्ट करो, ठीक है, स्केल टूल से अब हम इनर Extrude कर सकते हैं, Extrude Inner Tool से इसे अंदर की ओर, बट अभी हम स्केल से ही करेंगे क्योंकि बार बार जाने की जरूरत नहीं है उन टूल्स में। एक बार हमने एक इसको अंदर किया, ठीक है, ऐसे। अब एक कंट्रोल एज देंगे, एक कंट्रोल एज दी हमने यहाँ पर, फिर हम कंट्रोल ड्रैग करेंगे नीचे की ओर, एक और एज आ गई। मैं वर्क प्लेन बंद करता हूँ, तो एक एज ये बनी, एक यहाँ पे आ गई। फिर हमने जितनी डेप्थ चाहिए होल की उतनी बनाई, और फिर एक हल्का सा नीचे की ओर एक एज बनाने के लिए, ओके, और फिर सॉरी स्केल टूल से कंट्रोल अंदर की ओर एक एज बनाने के लिए, ठीक है। तो ये अभी इसमें और भी काम करना होगा, बट अगर आपको जल्दी से होल बनाना है तो ये तरीका बेवल टूल यूज करते हुए आपको इस्तेमाल करना चाहिए, ये वाला नहीं। बन तो जाता है बट इसमें क्या है, एनगॉन बन जाएंगे। अगर आप यहाँ पे फिल्टर में जाके एनगॉन लाइंस ऑन कर देंगे और इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे, देखिए, लेकिन इसमें कोई भी एनगॉन नहीं है, इसमें सारे यहाँ अंदर होंगे, नीचे हैं, बट ऊपर कोई एनगॉन नहीं है, ठीक है। तो इसको हम फिक्स कर सकते हैं कैसे, कि फिर से हम इसे एक बार ऐसे करें, ठीक है, और एक बार और करें, और इसको कर दें कोलैप्स, डिसॉल्व, सॉरी, पहले हम पॉइंट लेंगे, फिर कंट्रोल क्लिक करेंगे यहाँ पॉइंट पे। इनफैक्ट इसको हम डिलीट करेंगे पहले, फिर हम पॉइंट्स मोड में जाएंगे और इन सब पॉइंट्स को वेल्ड कर देंगे बीच में, तो अब हमारे पास एनगॉन तो नहीं है बट ट्रायंगल्स हैं, तो ट्रायंगल्स भी हमें अवॉइड करने चाहिए। तो उसके लिए कितने ट्रायंगल्स हैं हमारे पास, एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, इवन नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हैं। तो जब भी इवन नंबर ऑफ ट्रायंगल्स होते हैं तो ये एक अच्छी न्यूज़ होती है, क्योंकि दो ट्रायंगल से एक क्वाड बनता है। तो हमारे पास एट ट्रायंगल्स हैं यहाँ पर, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो आठ ट्रायंगल से हम चार क्वाड्स बना सकते हैं। तो कैसे बनाएंगे, हम ये वाली एजेस सेलेक्ट करेंगे, अल्टरनेटिव एजेस एक एक छोड़ के आप सेलेक्ट करिए और इनको कर दीजिए डिसॉल्व। अब क्वाड बन गया, ठीक है। अब हम लगाते हैं इन दोनों पे सब डिवीजन सरफेस ऑब्जेक्ट। देखा आपने, एक परफेक्ट सर्कुलर होल है विथ क्वाड। देखिए सब जगह क्वाड है इसमें, और इसकी देखिए कैसे हालत हो गई। तो जब तक आप स्मूथ नहीं कर रहे हैं ज्योमेट्री को तब तक तो लगता है कि ये परफेक्ट होल है, बट जब आप स्मूथ करते हैं तो आपको पता चलता है कि जो हमें मेथड अपनाना चाहिए वो हमेशा ऐसा अपनाना चाहिए जिससे हमारे पास क्वाड्स बने एनगॉन्स ना बने, ठीक है। तो ये मिसिंग पार्ट था उस बेवल वाले tutorial का जो मैंने यहाँ पे कवर किया है, ठीक है। तो आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लें बेवल टूल की, बहुत ही वाइटल और इम्पोर्टेंट टूल है, बहुत जगह यूज़ होता है। Extrude tool की प्रैक्टिस कर लें और फिर हम आगे और जो बचे हुए polygon tools हैं, Polygon Modeling Tools हैं, उनको कवर करेंगे।